बॉलिवूड के बड़े स्टार अक्षे कुमार और मनुशी चिलर की लीड रोल वाली फिल्म पिर्थुराज पिछले कुछ दिनों से चर्चा में है इस फिल्म को लेकर कई सारे वाद दिवाद चल रहे थे अब दिल्ली हाई कोड ने फिल्म को रहात देते हुए अक्षे की आने वाली फिल्म पिर्थुराज का टाइटल चेंज करने की मांग करती जन्हित याचिका पर सुनवाई करने से इंकार कर दिया है आपको बता दें कि यसराज बैनर तले बन रही इस फिल्म को इस साल 10 जून को रिलीज किया जाना है और इसको लेकर इसके नाम को लेकर काफी विवाद चल रहा है कोट ने इस मामले के सुनवाई करते हुए कहा है कि पिर्थुराज चोहान एक मांग समराट थे फिल्म का शीर्षक केवल पिर्थुराज रखने से समाज के एक बड़े वर्ग की बावनाय आहात होती है ऐसे में सुजाओ के तौर पर कहा गया कि फिल्म का टाइटल मांग समराट पिर्थुराज चोहान होना चाहिए आपको बता दे कि इस फिल्म के टाइटल को लेकर करनी सेना ने काफी विरोध किया था करनी सेना ने आरोब लगाया था कि मेकर जवारा समराट पिर्थियराज चोहान की छवी दुमील करने की कोशिश की जा रही है गौरत रब है कि अक्षे की ये फिल्म दॉक्टर चंदरप्रकाश दिवेदी के निर्देशन में बन रही है ये फिल्म 10 जून को रिलीज होने वाली है इस फिल्म में अक्षे कुमार के साथ साथ मनुसी छिलर सोनु सूद और संजय दत की एहम भूमिका होने वाली है वहीं पिर्थिराज को लेकर विवात काफी जादा यूपी में बढ़ गया था यहां मामला इलाबाद हाई कोट तक पहुँच गया वहाँ इस फिल्म के टाइटल को लेकर आपत्ती दर्ज कराई गई साथ ही पिर्थिराज चोहान को गलत अरीके से पेश करने और उनकी रानी को अशलील पोशाक में दिखाने इत्यादियू मुद्दो को उठाय गया था कोट ने इस मामले को अगली सुनवाई के लिए किस स्वर्वरी के सप्ता में करने का अदेश दिया था अब देखना होगा कि दिल्ली हाई कोट के बाद क्या इलाबाद हाई कोट में भी अक्षय की नई फिल्म को रात मिलेगी देखना दल्चस्प रहेगा बैराल आप हमें कमेंट करके बताएं कि आप प्रत्युराज चौहान को लेगर कितने एक्साइटड है कमेंट जरू करें और भी खबरों के लिए सब्सक्राइब कर दे चैनल देखो देखो को